जय श्री राम ट्रेडर भाइयों, आज के दिन मार्केट में किस तरह से काम किया गया आइए मैं आपके साथ डिस्कस करता हूं। तो सिंपली मैं अपने Laptop का स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन कर देता हूं, उसके बाद से मैं आपको समझाता हूं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं बैंक निफ्टी का चार्ट जो है प्रीवियस डे के चार्ट के भांति ही आ, वर्क कर रहा है, काम कर रहा है। आज के दिन प्रीवियस डे का यदि आप चार्ट ध्यान से देखेंगे, यानी कि 15 मार्च का चार्ट देखेंगे तो मार्केट गैप डाउन ओपनिंग देखने के लिए मिला और उसके बाद से मार्केट जो है अप गया। अप जाने के बाद से मार्केट ने कंटिन्यू जो है मॉर्निंग में डाउन साइड का मोमेंटम किया है, यानी फॉल किया है। तो इस तरह का प्रीवियस डे का चार्ट देखने के लिए मिल रहा है। तो Liquidity Hunting के अनुसार से चार्ट जो है रिपीट नहीं होता है। अगर चार्ट रिपीट होने लगेगा तो सभी लोग प्रॉफिट बना लेंगे, मार्केट ऐसा नहीं करता है। तो इसी की वजह से आज लॉस हुआ है। तो यहाँ पर आज के दिन चार्ट यदि आप देखेंगे, चलिए मैं आपको चार्ट को काफ़ी पास में ला देता हूँ ताकि आपको अच्छे से दिख पाए। तो यहाँ पर यहाँ पर आप चार्ट देख पा रहे हैं कि आज के दिन भी मार्केट जो है यहाँ पर गैप डाउन ओपनिंग देखने के लिए मिला है और मार्केट ओपन होते ही क्या किया है, कंटिन्यू जो है अप साइड का मोमेंटम कर दिया है। प्रीवियस डे भी मार्केट ने ऐसा ही किया। तो हम लोग टॉप पे यहाँ पे पुट में एंट्री बनाए और प्रॉफिट बुक कर लिए यहाँ तक, यहाँ तक। तो मार्केट जो है आज हाई पॉसिबिलिटी है कि मार्केट ऐसा नहीं करेगा, मार्केट जो है यहाँ से रिट्रेस करेगा। रिट्रेस करने के बाद से मार्केट जो है एक अप साइड का मोमेंटम दे सकता है। तो हम लोग इसी इसी तरह का प्लान किए थे। तो यहाँ पर देखिए क्या हुआ, मार्केट में कंटिन्यू जो है अप आया। तो यहाँ से मार्केट जब डाउन आ रहा था तो यहाँ पर फिब रिट्रेसमेंट को ड्रॉ किया गया। चलिए मैं आपको ड्रॉ करके दिखा भी देता हूँ। यहाँ पर देखिए फिब रिट्रेसमेंट को ड्रॉ किया गया। ड्रॉ करने के बाद से यहाँ पर ये जीरो पॉइंट फाइव का लेवल आ रहा है। यहाँ पर इस जोन में यदि ग्रीन कैंडल बनता है तो एंट्री बनाया जाता है। और साथ ही मैं आपको प्रीमियम का भी चार्ट दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर देख सकते हैं प्रीमियम के चार्ट में भी आपको यहाँ पर था, तो ऐसे तो लॉस नहीं बुक करना पड़ा है। तो यहाँ पर देखिए ये ये कैंडल इतने फास्ट यहाँ पर गिरे कि इससे नीचे आ गया। तो उसके बाद से यहाँ पर देख सकते हैं कि जब यहाँ पर आया, ये जो ग्रीन कैंडल आप देख रहे हैं, इस कैंडल के अगले कैंडल में एंट्री बनाया गया। यहाँ पर देख सकते हैं I think इसी कैंडल में एंट्री बनाया गया और इसमें जो है लॉस को बुक करना पड़ा है। इसमें क्या करना पड़ा है, लॉस को बुक करना पड़ा है। मार्केट क्या किया है यहाँ पर, यहाँ से भी मार्केट बढ़ना नहीं चालू किया। मार्केट जो है यहाँ से इस वाले लेवल से आकर नीचे में काफ़ी, जब सब किसी को लग रहा है कि मार्केट अब सेलिंग में ही जाएगा तो उनका स्टॉप लॉस यहाँ पे मार्केट ने कितना दो से तीन कैंडल में हिट किया। उसके बाद से मार्केट ने फिर से डाउन किया और फिर से यहाँ पे देख सकते हैं मार्केट ने अप साइड में एक रिट्रेस किया है, एसएल हिट किया है और मार्केट जो यहाँ पे कंटिन्यू जो है धीरे धीरे करके डाउन साइड आने का प्रयास कर रहा है। तो इस तरह से काम किया है, इस तरह से मतलब हुआ है। तो यदि आपको देखिए, यदि आपको लॉस होता है तो सिंपल नहीं, आपको अपने रिस्क रिवार्ड के अनुसार से आपने जो रूल बनाया है उसके अनुसार से आपको अपना प्रॉफिट हो या लॉस हो उसको बुक करना है और टर्मिनल को बंद कर देना है। ऐसे ही आपको वर्क करना है। ऐसे ही वर्क करेंगे तो आप जो है एक सक्सेसफुल ट्रेडर बन पाएंगे।